Hello friends, welcome back to the channel quickeasylaw. आज हम पढ़ेंगे COMMERCIAL LAW का topic number 2, void and voidable agreements, frustration of contract and breach of contract. तो आइए शुरू करते हैं। एक इंपॉर्टेंट सेक्शन जो हमसे टॉपिक 1 में मिस हो गया था वो ये है कि what considerations and objects are lawful and what not. तो ये बात कर रहा है कि कौन सी कंसिडरेशन जो है और कौन से जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो लॉफुल होते हैं। तो कोई भी ऐसी कंसिडरेशन जो फॉरबिडन बाय लॉ, सपोज करिए आपने कहा कि ये मुझे चॉकलेट दे दे, मैं तुझे बदले में कोकेन दूंगा, तो क्या है ये जो कंसिडरेशन है वो गलत है। या आपने कहा ये मुझे तू चॉकलेट दे दे तो मैं इस बंदे को जाके मार दूंगा, तो क्या है आपके जो ऑब्जेक्ट है जो CONTRACT का वो भी ख़राब है या वो कंसिडरेशन भी ख़राब है। तो ऐसी जो भी चीज़ें जो है अनलॉफुल होंगी, ठीक है, लॉफुल नहीं होंगी, तो वो चीज़ जो है AGREEMENT या CONTRACT नहीं बनेंगी। सेक्शन में वो बात करें कि कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट जो है वो लॉफुल होगा और कब नहीं होगा, ये इसने मेंशन कर दी, इन सिनेरियो में नहीं होगा। फॉरबिडन बाय लॉ, जब कानून उसको मना करता हो, इफ सच नेचर कि वो इस तरीके का हो कि अगर उसको एक्सेप्ट कर लेंगे ना तो it would defeat the provisions of any law, वो किसी कानून के प्रोविजंस को डिफीट कर देगा। फ्रॉड्यूलेंट है। और दूसरा है वो कह रहे हैं कि इन्वॉल्व और implies injury to the person और प्रॉपर्टी ऑफ अनदर, मतलब अगर उस ऑब्जेक्ट को हम वेरीफाई कर देंगे या कहेंगे कि ये ऑब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए तो उससे क्या होगा, जो है दूसरे बंदे को जो है इंजरी हो जाएगी। तो ऐसा भी जो है ऑब्जेक्ट या कंसिडरेशन नहीं होनी चाहिए। कोर्ट जो है उस ऑब्जेक्ट और कंसिडरेशन को जो है इमोरल कहे और अपोज टू पब्लिक पॉलिसी कहे, तो ऐसा भी जो है ऑब्जेक्ट और कंसिडरेशन जो है नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है। Void agreements, agreements void if consideration and objects जो है अनलॉफुल इन पार्ट। वो कहते हैं if any part of a single consideration for one or more object और any one of the part of any of the several consideration for a single object is unlawful, the agreement is void. तो कहते हैं अगर आपका जो कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट है जो हमने पीछे देखा है अगर वो अनलॉफुल है तो वो जो है पूरा का पूरा AGREEMENT ही VOID होगा। वो उसको कह रहे हैं जो इंडिगो का तो लीगल मैन्युफैक्चर है पर उसकी इलीगली जो क्या है ट्रैफिकिंग कर, ट्रैफिकिंग करा रहे हैं, ठीक है, तो ये चीज़ जो है ये चीज़ गलत है, तो ऐसा जो AGREEMENT है पूरी तरीके से VOID है। सेक्शन 25 बात करते हैं agreement without consideration void unless. देखो एक चीज़ अच्छे से याद रखना, जब तक किसी AGREEMENT में कोई कंसिडरेशन नहीं होगी ना, कोई वैल्यू नहीं होगी, तब तक जो है वो AGREEMENT VOID होगा। पर INDIAN CONTRACT ACT में देखो उन्होंने तीन सिनेरियोज दे रखे हैं जब बिना कंसिडरेशन के भी जो CONTRACT है वैलिड है। पहला क्या है, it is expressed in writing and registered under the law for the time being in force for the registration of document and is made on account of natural love and affection between parties standing in a near relation to each other. जब जो AGREEMENT है वो राइटिंग में हो, रजिस्टर में हो अंडर दी लॉ, और जो it is made on the account of natural love and affection, और जो जो AGREEMENT बन रहा है ना वो नेचुरल लव एंड अफेक्शन के हिसाब से बन रहा है, तब तब जो है वो AGREEMENT जो है बिल्कुल वैलिड होगा। सेकेंड है it is a promise to compensate wholly और in part a person who has already voluntarily done something for the promiser और something which the promiser was legally compellable to do unless.
तो यहाँ ये चीज़ है कि देखिए सपोज करिए एक बंदा है, कोई आपका रिश्तेदार है, ठीक है, अब वो उसको बहुत भूख लगी थी, उसकी तबीयत ख़राब हो गई, उसके पास कुछ है नहीं, तो आपने उस टाइम पे उसकी बहुत मदद कर दी, उसको खाना वाना दिया, उसकी तबीयत ख़राब हो गई, आपने उसके हॉस्पिटल के बिल विल भी भर दिए। तो भैया उसने कहा कि मैं आपको जो है प्रॉमिस टू कंपनसेट, मैं आपको भाई आपका पूरा का पूरा जो पैसा है वो वापस लौटा दूँगा। तो यहाँ जो है ना आपने क्या है, आपके ऊपर एक क्या थी, आपको लगा कि यार ये तो मेरा रिश्तेदार है, ये तो मेरा अपना बंदा है, हु हैज़ वॉलेंट्री डन, तो आपने ये अपने आप खुद किया उसके लिए। It is a promise made in writing and signed by a person to be charged thereby or by his agent generally or specially authorized in that behalf to pay wholly or in part of debt of which the creditor might have enforced payment but for the law of limitation of the suit. देखिए वो एक प्रॉमिस है और प्रॉमिस जो है राइटिंग और साइन में है कि भाई मैं ना तुम्हारा पूरा का पूरा जो ये डेट है, ये तुम्हारा पूरा का पूरा जो डेट है वो लौटा दूँगा, भले ही जो है जो एक डेट है ये लिमिटेशन एक्ट के अंदर बाहर हो गया। ये है पॉइंट नंबर थ्री। तो इस केस में भी भैया एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन जो है VOID नहीं होगा। Explanation two, an agreement to which the consent of the promisor is freely given is not void merely because the consideration is inadequate. Let us assume एक बंदा है वो बहुत अमीर है, ठीक है, अब कभी कभार आपने देखा होगा कई लोग जो होते हैं वो एक रुपए में एज अ कॉलेज फीस आके बच्चों को पढ़ा देते हैं। तो क्या है यहाँ कंसिडरेशन जो है भले ही इनएडिक्वेट है पर उन्होंने कॉलेज के साथ वो एग्रीमेंट कर देते हैं कि यार मुझे एक रुपये ही चाहिए। क्यों? एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन तो VOID होता है, तो क्या वो एक रुपये का कर देते हैं। तो क्या भले जो कंसिडरेशन है इनएडिक्वेट है, ये जो क्या है, but the inadequacy of the consideration may be taken into the account by determining question whether the consent of the promisor was freely given. अगर जो इतने बड़े-बड़े जो लोग हैं वो अगर एक रुपये में शिक्षा देना चाहते हैं तो वो क्या कर रहे हैं, वो उनकी बस कोर्ट ये चेक करेगा कि भाई इसकी जो कंसेंट है ये फ्री कंसेंट होनी चाहिए। देखिए अब हम पढ़ेंगे सेक्शन नंबर 26 से 30, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ना आपको याद होने चाहिए। देखिए इसका जो मैंने बनता न्यूमोनिक वो ऐसे बना था एम टी और लव, तो ये क्या है खाली दिल, आप ऐसे समझ लीजिए। तो एम से क्या है agreement in restraint of marriage, भाई ये VOID होगा। Agreement in restraint of trade ये VOID होगा। मतलब अगर आप किसी बंदे की मैरिज के ऊपर कोई रिस्ट्रेंट लगा के एग्रीमेंट उससे एनफोर्स कराते हैं तो वो पूरी तरीके से VOID हो जाते हैं। अगर किसी बंदे को आप कोई ट्रेड पर्टिकुलर करने से रोकते तो वो VOID हो जाएगा। इसका एक्सेप्शन क्या है भैया, गुडविल वाला जो है ये एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है, saving of agreement not to carry on business of which goodwill is sold. तो भैया अगर आपने किसी बिजनेस की गुडविल बेच दी है, आपने अपने बिजनेस की गुडविल बेच दी, अब वही काम आप करने लग जाओ तो भैया अब आप ऐसा काम नहीं करोगे ना। क्यों? आपने जो पहले गुडविल भी बेच दी, अब आप फिर पैरेलल बिजनेस चलाना चाह रहे हो तो उस बंदे को कितना नुकसान होगा। तो ये सेक्शन 27 का एक्सेप्शन है। यहाँ जो आप रिस्ट्रेन ऑफ ट्रेड कर सकते हो सिर्फ इस पर्टिकुलर केस सिनेरियो में ही। इसके अलावा जो है जनरल आंसर हमेशा यही आएगा कि agreement in restraint of trade is void.
सेक्शन 28 बात करते हैं agreements in restraint of legal proceedings ये VOID होती हैं। इसमें तीन एक्सेप्शन दे रखे हैं भैया, जब आर्बिट्रेशन का हो, saving of contract to refer questions that have already arisen, यहाँ नहीं होगा। Saving of a guarantee agreement of a bank और फाइनेंशियल, यहाँ नहीं होगा। तो भैया जनरल रूल यही है कि जब भी आप किसी को लीगल प्रोसीडिंग्स एनफोर्स करने से रोकोगे, ऐसा कोई भी एग्रीमेंट अगर आप करोगे तो वो VOID होगा। एग्रीमेंट जो VOID फॉर अनसर्टेनिटी, कि भाई या तो मैं दस रुपये का दे दूंगा या मैं पंद्रह रुपये के दे दूंगा, तो क्या है अनसर्टेनिटी। ऐसे भी सारे के सारे जो एग्रीमेंट्स VOID होंगे। Agreement by way of wager, जब आप वेजर हो, मतलब एक्सेप्शन क्या है, जब आप ना किस्मत पे जब चीज़ आपकी डिपेंड करे, जैसे लॉटरी सिस्टम वगैरह हो जाती है और ये सब चीज़ें, तो ये क्या agreement by way of wager, तो ऐसे भी सारे के सारे एग्रीमेंट जो है VOID है। एम से मैरिज, टी से ट्रेड, एल से लीगल प्रोसीडिंग्स, यू से अनसर्टेनिटी और डब्ल्यू से wager. Section 31, a contingent contract is a contract to do or not to do something if some event collateral to such contract does or does not happen. A contracts to pay B rupees 10,000 if B house is burned. This is a contingent contract. भैया ए CONTRACT करता है बी से कि भैया अगर तेरा घर जलेगा तो ही मैं तुझे दस हज़ार रुपये दूंगा। तो क्या है यहाँ जो ये एक ऐसा CONTRACT है कि अगर कोई चीज़ होगी तो मैं ऐसा काम करूँगा, या कोई चीज़ अगर ऐसी होगी तो मैं ऐसा कोई काम नहीं करूँगा। तो ये क्या है, आपने CONTRACT को एक पर्टिकुलर इवेंट के ऊपर डिसाइड करने के लिए छोड़ दिया। तो भैया ऐसे जो भी चीज़ होती है वो कंटिंजेंट CONTRACT होता है। Section 36, agreement contingent on impossible events जो VOID है। Contingent agreements to do or not to do anything if an impossible event happens are void, whether the impossibility of the event is no known or not to the parties to the agreement at the time when it is made. Illustration A. A agrees to pay 1000 rupee, rupees if two straight lines should enclose a space. This agreement is void. देखिए सीधी सी चीज़ है, जब वो कहता है कि जब कोई हम ऐसा कंटिंजेंट CONTRACT कर ले जो कि इम्पॉसिबल हो तो VOID होगा, सिंपल सी बात है। अब उसमें क्या है, उसने कहा भी उसने कह दिया दो स्ट्रेट लाइन्स हैं, क्या कभी वो एक एनक्लोज स्पेस के अंदर आ सकती है? नहीं। क्या दो पैरेलल लाइंस कभी इंटरसेक्ट कर सकती है? नहीं। तो भैया ऐसे कोई भी जो CONTRACT होंगे कि भाई अगर दो पैरेलल लाइन इंटरसेक्ट कर जाएंगी ना मैं एक हज़ार रुपये दूंगा, सर जो चीज़ हो ही नहीं सकती वो तो VOID ही होगी। तो यही सेक्शन 36 बात करता है। सेक्शन 56 बात करता है agreement to do impossible act. A agrees with B to discover treasure by magic. देखो पूरी तरीके से भाई एक आप इम्पॉसिबल चीज़ अगर कुछ भी करोगे तो भैया ऐसे सारे के सारे एग्रीमेंट जो है VOID होगा। A and B contract to marry each other before the time fix for the marriage A goes mad, the contract becomes void. Simple. भैया ए और बी को शादी करनी थी, शादी से पहले ए पागल हो गया, अब क्या CONTRACT जो है VOID हो गया। Effect of novation, rescission and alteration. If the parties to the contract agrees to substitute a new contract for it or to resign it or alter it, the original contract need not to be performed. तो यहाँ ये चीज़ कह रहे हैं भैया जब भी कोई पार्टीज हैं वो मिल के बैठते हैं कि यार अब हम ना एक नया CONTRACT बना लेते हैं और पुराने वाले को ना रिज़ाइन कर देते हैं कि हटा देते हैं, मना कर देते हैं, उसमें कुछ चेंजेस ले आते हैं। तो भैया जो पुराने वाला CONTRACT है उसको नहीं, उसको जो है इन्फोर्स करने की या उसको परफॉर्म करने की अब कोई ज़रूरत ही नहीं है। A owes money to B under a contract, it is agreed between A, B and C that B shall henceforth accept C as his debtor instead of A. The old debt of A to B is at the end and new debt from C to B has been contracted. Just देखिए, ए बी सी तीन लोग हैं, ए ने बी से एक हज़ार रुपये ले लिए, ठीक है, और तीनों ने AGREEMENT कर रखा है कि भैया अब ए जो है वो बी को जो है एक हज़ार रुपये लौटाएगा, ए जो है डेटर है। अब सपोज करो ए बी सी वापस बैठे नए टाइम पे, अब उन्होंने एक वापस CONTRACT बनाया कि भाई जो ए और बी ए जो थे, ए को जो पैसे देने थे हज़ार रुपये बी को, अब क्या वो जो पैसा है ना वो सी देगा बी को, और सी जो है डेटर है। तो भैया अब जो पुराना CONTRACT है ना जिसमें ए ने उधार ले रखा था और ए, ए डेटर था, अब उस CONTRACT को फॉलो करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। यही जो है सेक्शन 62 बात करता है। Section 64, consequences of rescission of voidable contract. When a person at whose option a contract is voidable resign it. तो भैया एक बंदा है जिसके पास ऑप्शन था CONTRACT को रिजाइन करने का और वो VOIDABLE CONTRACT था, तो जो बंदा है सपोज करो ए के पास ही ऑप्शन था, तो ए जो है अगर किसी CONTRACT को वॉइडेबली रिजाइन कर रहा है तो अगर ए को कोई बेनिफिट रिसीव हुआ होगा ना उस CONTRACT के अंदर, तो वो जो है उसको वापस जो है दूसरे बंदे को रिस्टोर कर देगा। सिंपल सी चीज़ है। सेक्शन 65 सेम यही चीज़ बात करता है, पर क्या है यहाँ जो AGREEMENT है अगर वो VOID AGREEMENT हो, अगर ए को कोई भी फायदा हुआ है बी से VOID AGREEMENT के अंदर कोई उसको बेनिफिट पहुंचा है, तो भैया जो ए है ना वो बी को जो है वापस कर देगा वो सारे के सारे बेनिफिट जो उसने रिसीव किए होंगे बी से। सिंपल सी चीज़ है, आप याद रखना। मैं 64 लिख दिया, 65 होगा गलती से, आप सही कर लीजिएगा। ये चीज़ याद रखिएगा कि पहले VOIDABLE है 64 में और फिर 65 में VOID है। सेक्शन 73 देखिए, सेक्शन 73 बात करता है कंपनसेशन फॉर लॉस और damage cause by breach of contract. तो भैया अगर कोई आपको लॉस हुआ है, कोई डैमेज हुआ, किसके कारण, BREACH OF CONTRACT तोड़ने के कारण, तो भैया आपको कंपनसेशन मिलेगी। कंडीशन क्या है कि जो डैमेज जो हुआ वो नेचुरली अरोज हुआ हो, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन ना हो, यूजुअल कोर्स के अंडर हुआ हो, जो यूजुअल कोर्स है बिजनेस का उसके अंडर, knew likely to be the result, बहुत ही ज़्यादा रिमोट ना हुआ। अगर आपको पता होना चाहिए कि हाँ यार ठीक है इस इस तरीके से ऐसा डैमेज हो सकता था, knew likely to be the result, it should not be a remote damage. ये आप टॉर्ट्स के अंदर पढ़ेंगे। A contract to sell and deliver to B on the 1st of January certain cloth which B intends to manufacture into the caps of particular kind for which there is no demand except at that season. तो भैया ए और बी ने CONTRACT कर लिया कि भाई आप मुझे ऐसे ऐसे इस तरीके का कपड़ा दे देना, मैं इससे जो है टोपियाँ बनाऊंगा, कैप बनाऊंगा। The cloth is not delivered till after the appointment time and too late to be used that years in making cap. B is entitled to receive from A by way of compensation the difference between the contract price of the contract and its market price at the time, but not the profit which he is expected to obtain. A ने B से CONTRACT किया कि भाई साहब आप ना मुझे इस तरीके का कपड़ा दे देना, मैं इससे टोपियाँ बना के दूंगा लोगों को और प्रॉफिट कमाऊंगा। तो उसकी टोपियाँ जो है सिर्फ सर्दियों में ही बिकती थी, गर्मियों में नहीं बिकती थी। बी जो है ए को कपड़ा दे नहीं पाया, अब भैया बी की और ए की टोपियाँ ही नहीं बिकी। B is entitled to receive from A by way of compensation the difference between the contract price of the cloth and the market price. तो भैया जित-, जितने जो रेट का उस प्राइस का जितने का उसको नुकसान हुआ ना सिर्फ वो ही लेगा, पर वो उतने ये नहीं ले सकता, क्या नहीं ले सकता, but not the profits which we expected to obtain. क्यों? क्योंकि बी को ये नहीं पता था कि भाई साहब अगर मैं इसको कपड़े नहीं दूंगा तो ये मेरे कपड़ों के सहारे बैठा रहेगा, फिर इसको इतनों का नुकसान होगा। क्या है ये जो है Knew likely to be the result नहीं था। क्यों? कोई ऐसे एक्सपेक्ट थोड़ी ना कर सकता है कि यार अगर मैं इसको ये नहीं दूँगा फिर ये इसके कपड़े नहीं बनेंगे, फिर ये इसका इतना नुकसान होगा। नहीं, ये चीज़ नहीं होगी। बस जितना उसको जो मार्केट प्राइस और CONTRACT प्राइस के बीच का जो डिफरेंस है ना, उतना जो है बी उसको दे देगा। सिंपल सी चीज़ है, ज़्यादा दिमाग लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। सेक्शन 74 बात करते हैं compensation for breach of contract where penalty stipulated from. भैया जब एक कम, जब एक CONTRACT के अंदर ना एक पेनल्टी पर्टिकुलरली प्रोवाइड कर रखी है कि अगर आपको ये CONTRACT एनफोर्स नहीं हुआ तो आप पेनल्टी दोगे, तो चाहे उस CONTRACT में आपको कोई डैमेज हुआ हो या नहीं हुआ हो, फ़र्क नहीं पड़ता। अगर किसी बंदे ने वो CONTRACT एनफोर्स नहीं किया, उसके अंदर अगर पेनल्टी का स्टिपुलेशन था तो आपको पेनल्टी मिलेगी ही मिलेगी। सिंपल सी चीज़ है, सिंपल सा इलस्ट्रेशन आप पढ़ लीजिएगा। सेक्शन 75 बात करता है party rightfully rescinding the contract entitled to compensation. Simple सी चीज़ है, जो भी एक पार्टी है जो राइटफुली रिजाइन करी है CONTRACT को, ठीक है, उस बंदे को आपको कंपनसेशन देना पड़ेगा। क्यों? आपकी गलती के कारण ही जो है वो CONTRACT को राइटफुली रिजाइन कर पा रही है, इसलिए आप उसको भैया पैसा दो। A, a singer contracts with B, the market manager of the theatre, to sing at his theatre for 2 nights and every week during the next 2 months, and B engages to pay her 100 rupees for each night. On the sixth night, A fully absents herself from the theatre and B in the consequence rescinds the contract. B is entitled to claim compensation for the damage. A और B ने CONTRACT कर लिया कि A जो है B के रेस्टोरेंट में आके गाना गाएगी और उन्होंने डिसाइड कर लिया आपको हर बार 100 रुपये मिलेंगे गाना गाने के। 6 दिन तो आई, 7वें दिन से के बाद ना A ने आना ही छोड़ दिया, जानबूझ के नहीं आ रही, तो भैया B जो है वेट थोड़ी ना करता रहेगा, इसने राइटफुली जो है CONTRACT को कर दिया मना, अब भैया मुझे आपसे गाना ही नहीं गवाना, ठीक है। और जो उस दिन B को नुकसान हुआ होगा, जो डैमेज हुआ होगा उसकी non fulfilment, fulfilment of the contract से वो B को कंपनसेशन उसकी मिल जाएगी। So thank you guys for watching this video. I hope आपको मेरी सारी पढ़ाई हुई चीज़ें समझ आ रही हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है या कोई सजेशन है तो आप quickeasylaw के टेलीग्राम ग्रुप पे आप मुझे पर्सनली वहाँ से डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। So thank you guys, have a great day.